हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक नई वीडियो के साथ। आपने सुना ही होगा कि पंचर बनाने वाला का बेटा बन गया जज। हाँ, मैं सही बात कर रहा हूँ। पिता पंक्चर लगाते, माँ कपड़ा सिलती, बेटा अहद UP में बना जज। PCS-J में सेलेक्ट होकर बोला, मुझे पंचर वाले को बेटा होने पर गर्व। जी हाँ, आपने सही कहा। पिता साइकिल पंचर की दुकान चलाते हैं, बेटा भी समय समय पर पंक्चर के काम में हाथ बटाता था, लेकिन उसका टारगेट जज बनने का था। जुडिशियल मजिस्ट्रेट की परीक्षा की तैयारी की और पहली बार में ही सफलता प्राप्त की। इस मेहनती छात्र और मुश्किल हालात में इतनी बड़ी परीक्षा को पास करने वाला युवक का नाम अहद अहमद है। घर संगम नगरी, प्रयागराज। तीस तीस अगस्त को UP PCS UP PCS J result का परिणाम में बड़ी सफलता पाई। वो बिना कोचिंग के खुद की मेहनत के बदौलत ही उन्होंने इस एग्जाम को पास किया। अब उनके घर में खुशी का माहौल है। माँ ने एक फिल्म देखी और ठान लिया, बच्चों को पढ़ाने में कमी नहीं करेगा करेंगी। जुडिशियल मजिस्ट्रेट की परीक्षा पास करने वाले अहद अहमद के पिता का प्रयागराज एवं नवाबगंज एरिया का छोटे से एरिया में मकान है। इस टूटे फूटे मकान के पास में पिता शहजाद अहमद की साइकिल पंक्चर और चिप्स बिस्कुट की दुकान है। माँ का नाम अफसाना है। अफसाना बताती कि उनकी आर्थिक हालात शुरू से खराब रही है, लेकिन कभी भी हम लोगों ने अपने बच्चों की पढ़ाई का उनका असर नहीं पड़ने दिया। वह बताती कि उन्होंने हिंदी फिल्म घरदार देखी थी, उसमें देखे थे कि वो कैसे मुश्किल वक्त में घर को संभालना जरूरी है, इसलिए उनके पति पंचर की दुकान चलाते तो वो कपड़े सिलाई सीकर घर पर ही कपड़े सिलकर पैसे कमाने लगी। इसी तरह दोनों पति पत्नी कभी कभार अपने काम में बच्चों को भी मदद लेते थे। इसके बजाय उन्होंने लग, ज़्यादा लगातार पढ़ाई पे फोकस कराते थे। यही वजह है कि उनके चारों बच्चे आज सफलता के कदम चुके हैं। अब अहमद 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 का क्या कहना है, मैं पंचर बनाने वाला का बेटा हूं और मुझे इस पर गर्व है। जुडिशियल मजिस्ट्रेट की परीक्षा में सफल हुए अहद अहमद कुल तीन भाई और एक बहन है। अहद तीसरे नंबर पर है। इनके सभी बच्चे पढ़ाई में शुरू से अव्वल है। अहद का बड़ा भाई सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन चुके हैं तो छोटा भाई प्राइवेट बैंक में मैनेजर है। अहद अहमद कहता है कि मुझे अपने माता पिता का गर्व है। कोई मुझे कहे कि ये पंचर वाले का बेटा है तो मुझे इस पर गर्व है होता है, क्योंकि जो कुछ भी है मैं अपने माता पिता के बदौलत हूँ। मुश्किल हालातों में दोनों ने कभी उनका काम में हाथ बटाने का दबाव नहीं डाला। हम सभी भाई बहन अपनी मर्जी से उनके काम में मदद करते थे। आज ये मुकाम पढ़कर आज पढ़कर इस मुकाम तक हम पहुँचे हैं। तो आप भी अहमद की तरह आपको बनना चाहिए। देखिए, एक गरीब घर का लड़का कितना सक्सेस हुआ हार्ड वर्क करके, जिनके पिताजी पंचर बनाते थे। तो आप भी पढ़ाई में ज़्यादा से ज़्यादा मन लगाइए और कुछ भी हो, गरीबी से वजह से पढ़ाई नहीं रुकती है। आप।